नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना श्रवण CLC आज इस वीडियो के माध्यम से सेशन 2020-21 Admission Process के बारे में आपसे बात करने जा रहा हूं। जैसा कि आप जानते हैं, आपके अपने CLC NEET और JEE की तैयारी कराने वाला एक स्थापित विश्वसनीय नाम है। सीकर इसका हेड ऑफिस है, अलवर, जयपुर, जोधपुर जिसकी ब्रांचेज है, कोटा जिसका टेस्ट सेंटर है। दोस्तों, सेशन 2020-21 का पहला बैच हम लोग 2 अप्रैल को शुरू करने जा रहे हैं। एडमिशन रजिस्ट्रेशन 31 जनवरी जो CLC का स्थापना दिवस है उस दिन से प्रारंभ हो रहा है। मुझे बताते बहुत खुशी हो रही है, 31 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को शुरू किया गया एक छोटा सा पौधा 31 जनवरी 2020 को अपने 24 साल कंप्लीट कर रहा है। मेरे हिसाब से बात बताने को काफी है कि 24 साल से कोई संस्था राइज भी कर रही है, स्टैंड भी कर रही है, तो निश्चित रूप से वह अच्छा काम हो रहा है, वह अच्छी टीम है, अच्छा मैनेजमेंट है, अच्छे रिजल्ट्स हैं, खुद का स्टडी मटेरियल है, अपनी टेस्ट सीरीज है, अपनी साख है, अपनी पहचान है, और इन सबसे ऊपर ईश्वर का आशीर्वाद, अपनों का आशीर्वाद उस पर बना हुआ है। मेरे अपने गार्जियंस, मैं आपको बताना चाहूंगा कि CLC किस प्रकार से कौन-कौन से बैचेज चलाता है। हम सब जानते हैं कि आईआईटी और NEET का एग्जाम ट्वेल्थ के बाद होता है, लेकिन दुनिया काफी अवेयर हो चुकी है भाई। गार्जियन, बच्चे, इवन दी गांव को ढाणी के लोग भी आजकल अपने बच्चों को लेकर अवेयर हो चुके हैं। इवन दी बाड़मेर के गांव तक के बच्चे आजकल प्री फाउंडेशन से हमारे पास आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो मैं कहना चाहूंगा, NEET और आईआईटी का एग्जाम तो बारहवीं के बाद होता है, लेकिन दोस्तों उसकी प्रिपरेशन, उसकी तैयारी आजकल नाइन्थ क्लास से प्री फाउंडेशन के कोर्स के रूप में स्टार्ट हो जाती है। यदि आपका बच्चा नाइन्थ टेंथ में है तो आप हमारा प्री फाउंडेशन ज्वाइन कराएं। यदि आपके बच्चे ने टेंथ पास किया है तो इलेवंथ ट्वेल्थ फाउंडेशन रूप में ज्वाइन कराएं। तो यदि आपका बच्चा मार्च 2020 में ट्वेल्थ का एग्जाम दे रहा है तो वो पूरी साल के लिए हमारे पास टारगेट कोर्स में आएगा। कहने का सार, नाइन टेंथ प्री फाउंडेशन, ग्यारह बारह foundation, after twelfth target course. एक बात कहते बहुत खुशी होती है, NEET और आईआईटी दोनों में इक्वल समकक्ष रिजल्ट क्वालिटी के साथ आपका अपना CLC काम कर रहा है, अपने खुद के स्टडी मटेरियल के साथ, अपने खुद की टेस्ट सीरीज के साथ, अपनी सीकर हेड ऑफिस के अलावा अलवर, जयपुर, जोधपुर 3 ब्रांचेज के साथ, कोटा में एक सफलतापूर्वक टेस्ट सीरीज चलाते हुए ये आपकी संस्था काम कर रही है। सेशन 2020-21 के एडमिशन फॉर्म 31 जनवरी 2020 से ओपन हो जाएंगे। 31 जनवरी का एक मुहूर्त ही मानते हैं हम लोग, क्योंकि उस दिन आपकी CLC का स्थापना दिवस है। और इस साल तो हमारे लिए बहुत खास स्थापना दिवस, क्योंकि हम 24 साल पूरे करके 25वें साल में प्रवेश कर रहे हैं। अब आपके दिमाग में बात आएगी कि भाई फीस स्ट्रक्चर वगैरह क्या है, सारी व्यवस्थाएं कैसे हैं, किस कोर्स का शेड्यूल क्या है। तो दोस्तों, हर कोर्स का अलग-अलग शेड्यूल के वीडियो हमने साइट पर अपलोड कर रखे हैं। इस वीडियो में मैं केवल संस्था के बैच के बारे में आपसे बात करने जा रहा हूं। यदि आपको प्री फाउंडेशन देखना हो, आपको फाउंडेशन देखना हो, आपको टारगेट कोर्स देखना हो, तो आगे आप लिंक पे जाएंगे तो वहां पूरी साल का शेड्यूल आपको वहां मिल जाएगा। फीस स्ट्रक्चर आपको कंप्लीट हमारी साइट पे मिल जाएगा। हाँ, स्कॉलरशिप किस प्रकार की दी जाती है वो आपसे शेयर करना चाहता हूं। एक स्कॉलरशिप आपके बोर्ड के परसेंटेज के बेस पे होगी। एक स्कॉलरशिप CLC ने कास्ट नाम का एग्जाम कराया था हरियाणा राजस्थान दोनों स्टेट में, उसके अकॉर्डिंग जो भी आपका परसेंटेज आया था, जैसा उन सब बच्चों को पता है जिसने कास्ट के एग्जाम को दिया है, दोनों के बेस पे आपको एक स्कॉलरशिप दीजिए। हाँ, इन दोनों स्कॉलरशिप में कोई एक स्कॉलरशिप आप ले सकते हैं जो आपको ज्यादा लगे। इसके अलावा मैनेजमेंट ने फैसला किया कुछ दिनों पहले कि 31 जनवरी 2020 को हम लोग 24 साल पूरे करके 25वें साल है सिल्वर जुबली ईयर में प्रवेश करने जा रहे हैं। तो जो बच्चा इस एडमिशन ले रहा है अर्ली एडमिशन के नाम पे, यानी आप 31 जनवरी 2020 से पहले CLC में अपना एडमिशन लेते हैं, तो वो जो प्रिंटेड ऑफ है, जो स्कॉलरशिप है बोर्ड बेस्ड पे, कास्ट बेस पे, उसके अलावा एडिशनल पांच हजार रुपये का आपको ऑफ दिया जाएगा। माफी चाहता हूं, यह मुद्दा पांच हजार रुपये का नहीं है, मुद्दा संस्था के सिल्वर जुबली के उत्सव का है, उत्साह का है। तो क्यों ना जो लोग पहले आए उनको भी उस उत्साह में, उस उत्सव में शामिल किया जाए। दोस्तों, रिजल्ट्स आप हमेशा CLC देखते आए हैं, जो हमेशा उत्कृष्ट रहते हैं, वो चाहे मेडिकल हो चाहे आईआईटी हो। देश का शायद ऐसा कोई मेडिकल कॉलेज हो जहाँ CLC का स्टूडेंट नहीं हो, देश का शायद ही कोई आईआईटी एनआईटी हो जहाँ CLC में पढ़ा कोई स्टूडेंट नहीं हो। देश के हर आईआईटी एनआईटी मेडिकल कॉलेज में 99% कॉलेजेस में आज CLC स्टडी कर रहे हैं। एक परफेक्ट टीम है। टीम के बारे में आपको पता करना हो तो सेपरेट वीडियो डाल रखा हमने, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों, CLC परिवार डॉट इन की हमारी वेबसाइट है, आप वहां जाके और विजिट करें CLC के बारे में। CLC सीकर का मेरा यूट्यूब चैनल है, आप उसको जाके देख सकते हैं। एक बात स्पष्ट करना चाहूंगा भाई, जमाना बहुत एडवांस भी है, लेकिन जमाने में बेईमानियां भी हैं। कुछ लोग कांच के टुकड़ों को भी दोस्तों धूप में हीरा बना के चमका के बेच देते हैं। माफी चाहता हूं, ये काम मैंने ना कभी किया है और ना कभी करूंगा, और ये काम शायद नहीं किया तभी 24 साल से ये संस्था राइजिंग मोड में है। उत्तरी भारत में 4-5 स्टेट है, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली, मध्य प्रदेश, गुजरात, बताओ कितनी संस्थाएं हैं भाई जो 24 साल से राइज कर रही हैं या 24 साल से अपना वजूद बचा पा रही हैं। तो कोई ना कोई बात तो है। सबसे बड़ी बात तो ईश्वर की मेहर है, अच्छे कर्म है और आप जैसे अपनों की दुआएं हैं। मैं एक बात कहना चाहूंगा, आप जब अप्रैल मई जून में एडमिशन के लिए आते हैं, किसी भी शहर में आते हैं, तो वहां मार्केटिंग की चकाचौंध होती है। शायद आप हीरे और कांच के टुकड़े का डिफरेंस नहीं कर पाएंगे। व्यक्तिगत निवेदन है आपको, जनवरी फरवरी अभी आपके पास दो ढाई महीने हैं, बच्चा बहुत कीमती है हमारा। आपको एक बार सीकर आके CLC विजिट करना चाहिए, सारी व्यवस्थाएं देखनी चाहिए। जो बच्चा वहां स्टडी कर रहा है आपको उससे बात करनी चाहिए, जिनके बच्चे स्टडी कर रहे हैं उन गार्जियंस के साथ आपको बात करनी चाहिए। वो जो फीडबैक देंगे स्वीकारता हूं दोस्तों, आपको उसको फॉलो करना चाहिए। हाँ, यहां एक बात मैं बच्चों से कहना चाहूंगा, कई बार टेंथ का बच्चा, ट्वेल्थ का बच्चा, पापा चाहते हैं कि मुझे एडमिशन CLC में लेना है, पर बच्चा कहता नहीं मेरे दो दोस्त किसी वाई कोचिंग में जा रहे हैं, एक्स कोचिंग में जा रहे हैं, और आप अपने पापा के फैसले को नकार कर वहां जाते हैं। दोस्तों माफी चाहता हूं, आप अपने पापा से समझदार नहीं हैं, और आपका कोई भी दोस्त, आपका कोई भी टीचर, आपका कोई भी जानकार आपके पापा से ज्यादा आपका भला नहीं सोच सकता, आपके पापा से अधिक वो समझदार नहीं हो सकते। इसलिए आपके पापा का जो डिसीजन है, CLC है तो CLC में आए, CLC नहीं है तो जहां आपके पापा का, मम्मी पापा का मतलब है घर में चाचा पापा जो हमारे अपने हैं, बाकी सब सपने होते हैं, अपने तो अपने होते हैं, अपने के फैसले को लेते हुए आपको एडमिशन लेना चाहिए। अब यहां एक बात और आएगी, आप कहेंगे श्रवण भाई 2 अप्रैल को तो आपका बैच स्टार्ट हो जाएगा, हम तो टेंथ के रिजल्ट के बाद आएंगे, ट्वेल्थ के रिजल्ट के बाद आएंगे, हमारा बच्चा तो अभी 3 मई 2020 को इस साल NEET का एग्जाम दे रहा है, हमारे बच्चे ने तो JEE का फॉर्म भर रखा है, वो जनवरी का अटेम्प्ट देगा, फिर अप्रैल का अटेम्प्ट देगा, उसके बाद हो सकता है एडवांस के लिए क्वालिफाइड हो जाए, बट एडवांस में बाद में आए तो क्या हो। तो मैं स्पष्ट कर दूं, 2 अप्रैल से लेके 20 जुलाई तक एडमिशन चलते हैं, अलग अलग बैचेज अलग अलग टाइम पे शुरू होते रहते हैं। हाँ ये निश्चित है, एंड सारे बैच एक साथ होंगे 8 मार्च को। हम सारे बैच खत्म 8 मार्च को करते हैं, इलेवंथ और टारगेट ट्वेल्थ हमारा हम बहुत जल्दी कर देते हैं। दोस्तों अलग अलग बैचेज में शेड्यूल क्या चलता है मैंने पहले भी कोट किया है, इसके लिए बाकायदा एक वीडियो सेपरेट बना के हमने अपलोड कर रखा है, आप उसको देख सकते हैं। 4 शब्दों पे जोर देते हुए मेरी बात को समाप्ति को लेके जा रहा हूं। शिक्षा केवल शिक्षा के लिए CLC नहीं है, केवल शिक्षा तो दोस्तों बहुत लोगों के पास होती है। शिक्षा के साथ यहाँ सुरक्षा है, सुरक्षा के साथ यहाँ संस्कार है, और संस्कार के बाद यहाँ सफलता है। सफलता इन तीनों प्रोसेस के बाद यह मिलती है। कुछ चीजें प्लस हैं CLC की जो बाकी संस्था में नहीं है। CLC 24 साल पुराना संस्था, एक स्थापित संस्था होने के बाद भी इसका डायरेक्टर आंख खुलने से लेके रात को सोने तक अपने बच्चों के लिए काम करता है। एकल नेतृत्व है जिसके कारण कोई कंफ्यूजन नहीं है मैनेजमेंट का। दूसरा हमारे खुद के अपने हॉस्टल्स, उसके बाद हमारा खुद का अपना स्टडी मटेरियल, हमारे खुद के अपने अपने और हमारे कुछ मित्रों के साथ जुड़े हुए स्कूल, आपको अलग से कहीं कोई टेंशन हेडेक नहीं पालनी है। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको श्योर कर सकता हूं कि CLC आपके बच्चे को एक अच्छा इंसान सफलता के साथ बना के भेजेगी। मेरा पूरा जीवन इसी बात के नाम है, इसी बात के लिए मैं मेरा हर सुबह शुरू करता हूं और इसी बात के साथ मेरी शाम होती है। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि मैं आपके सपनों पे भी खरा उतर सकूं जैसा आज तक 24 साल से उतरता आया हूं। एक बात और शेयर करना चाहूंगा, 96 से लेके 2016 तक मैं अकेला लगा हुआ था। आप सब जानते हैं 2016 में मेरा बेटा साहिल जो एनआईटी जालंधर से पास आउट है, मेरे बरदना नरेश जी जो पहले केवल टीचिंग करते थे, आज हम मैनेजमेंट में 3 लोग खड़े हुए, उसके बाद एक परफेक्ट टीम बनाई मैनेजमेंट की। आज हमारे पास एक करीब सवा सौ लोगों की टीचिंग फैकल्टी टीम है। दोस्तों एक करीब दो सौ ढाई सौ लोग हुए हैं आपके बच्चे के अच्छे कैरियर निर्माण में लगे हुए हैं। मेरा खुद का अपना एक नशा है, मेरा अपना जुनून है कि संस्था आगे बढ़े, CLC आगे बढ़े। और दोस्तों CLC आगे तभी बढ़ेगी जब वो जो बच्चा पढ़ रहा है वो संतुष्ट हो, वो खुश हो, उसको लगे कि जिस संस्था में एडमिशन लिया, संस्था ने अपना काम ईमानदारी से किया। मेरी बात को समराइज करता हूं दोस्तों, सेशन 2020-21 का पहला बैच स्टार्ट 2 अप्रैल से है, 15 जुलाई तक एडमिशन चलेंगे। NEET हो चाहे आईआईटी, दोनों पैरेलल काम करते हैं। प्री फाउंडेशन, फाउंडेशन, टारगेट सब में काम करते हैं, दोनों मीडियम में काम होता है। रही बात, कुछ लोग आजकल बोर्ड को लेकर कंफ्यूज है, कौन से बोर्ड में बच्चे को कराएं फाउंडेशन, तो साहब आपको डॉक्टर बनाना है तो देश में एक एग्जाम है NEET, आपको बच्चे आईआईटी एनआईटी भेजना है, देश का एक एग्जाम है JEE, इसलिए बोर्ड, स्टेट, मीडियम ये सब सेकेंडरी बातें होंगी। क्यों? पेपर दोनों मीडियम में आता है। और किसी बोर्ड से आए, 17 मई, इस बात करूं, 17 मई को आईआईटी एडवांस होना है, 3 मई को NEET का एग्जाम होना है। इस दोस्तों सब चीज़ें आप कंफ्यूजन नहीं हो, और आपके छोटे मोटे कंफ्यूजन कोई हो तो आप CLC आके अपने कंफ्यूजन मिटा सकते हैं। आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपने इस वीडियो को देखा, इसके लिए संस्था आपके आभारी है। और दोस्तों एक बार फिर से आपसे अपील करना चाहूँगा, एडमिशन कहीं भी लें उसके पहले सीकर CLC आप विजिट जरूर करें, ताकि आप फर्क कर सकें धूप में चमकते हुए कांच के टुकड़े में और हीरे में कि रियल हीरा कौन है, रियल चमक किसकी है। आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, आज बेटा 2 जनवरी 2020 है, मार्च में आपके बोर्ड के एग्जाम्स हैं, आप अपना अच्छा करें, बोर्ड को श्रेष्ठ करें, Best करें, आपके पेपर अच्छे हों। Thank you. जय CLC.